नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है हमें देखने वाले सभी दर्शक खूब मज़े कर रहे हैं। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत सारी गतिविधियाँ। अब हमारे पास एक और उदाहरण है, जहाँ पर जोड़ेंगे, घटाएँगे और मिलान करेंगे। तो तीनों काम साथ में करेंगे, पर धीरे-धीरे। सबसे पहले दिया गया है आठ जमा सात। आठ में सात किस तरह जोड़ेंगे? संख्या पट्टी पर देखें तो आठ पर पेंसिल रखकर आप लगा सकते हैं सात छलांग। तो देखिए कहाँ पहुँचे? नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह पर। आठ जमा सात हुआ पंद्रह, तो हमने इसे मिला दिया पंद्रह से। इसी तरह आगे देखते हैं, नौ जमा नौ। नौ जमा नौ कैसे करेंगे? अपनी पेंसिल नौ पर रखिए और लगाइए नौ छलांग। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। अब देखिए कहाँ पहुँचे? नौ पर पेंसिल रखी, लगाई नौ छलांग, तो हम पहुँचे अट्ठारह पर। तो नौ जमा नौ को जोड़ेंगे अट्ठारह से। इसी तरह दस जमा दो भी कर सकते हैं, बहुत आसान है। दस के बाद दो जोड़िए, ग्यारह, बारह, तो हमें मिला बारह। अब दस जमा दो को जोड़ेंगे बारह से। आगे सोलह जमा एक, एक ही छलांग लगानी है। सोलह से लगाई एक छलांग तो पहुंचे सत्रह पर। तो सोलह जमा एक को जोड़ दिया सत्रह से। अब आखिरी में हमारे पास है ग्यारह जमा तीन। ग्यारह जमा तीन यानी ग्यारह पर रखी पेंसिल और लगाई तीन छलांग, तो हम पहुंचे बारह, तेरह, चौदह पर, फिर से चौदह पर। तो ग्यारह जमा तीन को जोड़ देंगे चौदह से। दोस्तों अब दाईं तरफ दी गई संख्याएं देखते हैं और सुलझाते हैं। सबसे पहले है पंद्रह घटा तीन, यानी पंद्रह से उल्टी तरफ तीन छलांग लगाएंगे और देखिए कहाँ पहुंचे, एक, दो, तीन, हम पहुंचे बारह पर। क्या आपको याद है अभी हमने करा था दस जमा दो बराबर बारह। तो बारह बनाने का एक और तरीका हमें मिला, पंद्रह घटा तीन। तो पंद्रह घटा तीन को मिला दीजिए बारह से। आगे देखते हैं, अठारह घटा एक बराबर हुआ सत्रह, तो हमने इसे जोड़ दिया सत्रह से। याद है अभी हमने सोलह जमा एक भी करा था तो भी सत्रह आया था, यानी सत्रह बनाने के फिर से मिल गए हमें दो तरीके। आगे है सत्रह घटा दो, अठारह घटा शून्य। आप इन्हें हल कीजिए और जो संख्या आए उसके साथ मिलान कीजिए। दोस्तों, आप देख पाएंगे कि एक ही संख्या को बनाने के कई तरीके हो सकते हैं, जोड़ के भी और घटाना के भी। साथियों, एक मजे की बात बताएं, गिनना, Jodna और घटाना आप रोज ही करते हैं। विश्वास नहीं हो रहा? कुछ उदाहरण ऐसे देखते हैं जहां आप देख पाएंगे कि गिनना, Jodna और घटाना हमारी जिंदगी का अहम हिस्सा है। आइए चलते हैं सबसे पहले एक कुम्हार के पास। एक कुम्हार के पास नौ diye थे, उसने पांच diye बेच दिए। तो नौ में से पांच diye अगर बेच दिए, बचे कितने? नौ दियों का चित्र बनाएं और पांच दियों को हटा दें और बचे एक, दो, तीन, चार। चार diye. अब आगे देखते हैं क्या हुआ। फिर उसने सात diye और बनाए। अब उसके पास कुल कितने diye हैं? साथियों, हमारे पास थे चार diye, उसने बनाए सात और diye. अब कुल कितने diye हैं? कैसे जोड़ेंगे? चार में सात को जोड़ देंगे तो हमें मिलेगा पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। यानी कुम्हार के पास अब हैं ग्यारह diye. आपने ज़रूर ऐसा देखा होगा जब आप diye या कोई और सामान खरीदने जाते हैं, Jodna और घटाना तो चलता ही रहता है।
अब हम बात करते हैं एक स्कूल bus की और देखते हैं कितने बच्चे हैं, कितने चढ़ गए, कितने उतर गए। bus में पहले स्टॉप पर छह बच्चे चढ़े, दूसरे स्टॉप पर bus में आठ बच्चे और चढ़े, यानी अब कितने बच्चे हो गए बताओ बच्चों? छः जमा आठ यानी हमें मिला सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। छः में आठ जोड़ा तो मिला चौदह, यानी अब bus में चौदह बच्चे हैं। आगे भी कुछ हुआ, ध्यान से देखिए। तीसरे स्टॉप पर सात बच्चे bus से उतर गए। अब bus में कुल कितने बच्चे हैं? चौदह में सात जोड़ेंगे या घटाएंगे? सोचिए। चौदह में सात घटाएंगे, क्योंकि चौदह में से तो सात बच्चे उतर गए ना। देखिए, चौदह बच्चों में से सात बच्चे हटा दिए तो बचे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, फिर से सात। तो स्कूल bus में अब हैं सात बच्चे। मज़ा आ रहा है स्कूल bus की सवारी में। एक और उदाहरण देख लेते हैं। bus में कुल 18 सीटें हैं। इसमें पहले से 9 बच्चे बैठे हैं। गाड़ी में कितने बच्चे और बैठ सकते हैं? सोचिए, क्या करना होगा? 18 सीटें हैं, 9 बच्चे पहले से हैं, तो खाली सीटें कितनी हुई? आसान है ना, 18 में से 9 हटा दीजिए या कहें घटा दीजिए। 18 में से घटाया 9 तो बची एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ सीटें, यानी अभी गाड़ी में नौ बच्चे और बैठ सकते हैं। स्कूल bus के बाद अब हम पहुंच गए हैं एक बच्चे के पास जो अपने डब्बे में कुछ टॉफियां लेकर आई थी। आइए देखें टॉफियों का क्या हुआ। कुलजीत अपने डब्बे में चौदह टॉफियां लेकर आई। कुछ टॉफियां अपने दोस्तों को बांटने के बाद उसने देखा कि डब्बे में छह टॉफियां हैं।
अब हमें बताना है कि उसने दोस्तों को कितनी टॉफियाँ बांट दी। क्या मुश्किल लग रहा है? बिल्कुल नहीं, टॉफियों को तो हम यूँ गिन लेते हैं। चौदह टॉफियाँ थी और अब बची हैं सिर्फ़ छह। पता करना है कितनी टॉफियाँ बांटी गईं। तो चौदह में से छह हटा देते हैं। चौदह टॉफियों में से छह टॉफियाँ हटा दी तो बची एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। आठ टॉफियाँ। मज़ा आया? अब एक मज़ेदार सवाल हमारे दोस्तों के लिए। रमन ने बारह केले खरीदे और उनमें से कुछ केले खा लिए। उसके पास पाँच केले बचे। बताओ उसने कितने केले खाए? साथियों, यह सवाल केले खाकर आसानी से हल किया जा सकता है, पर ध्यान रहे इतने सारे केले आप एक बार में ना खाएँ, अपने दोस्तों और परिवार के साथ बांट कर खाएँ और इस सवाल को ज़रूर हल करें। हम फिर मिलेंगे और मज़ेदार गतिविधियों के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए और गिनते रहिए, जोड़ते रहिए, घटाते रहिए, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें, हँसते रहें, मुस्कुराते रहें। नमस्कार।